हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की क्लास में हम जनरल अवेयरनेस के कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो पॉपुलेशन के ऊपर है। यानी कि हम उन क्वेश्चंस की आज इस वीडियो में बात करेंगे जो भारत की जनसंख्या, भारत की पॉपुलेशन के बारे में हमें कुछ जानकारी देंगे। तो आज की वीडियो सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, चाहे वो स्कूल स्टूडेंट है, चाहे वो कॉम्पिटिशन्स की तैयारी कर रहा है, चाहे वो P TET B S T C exams को प्रिपेयर करने के लिए तैयार हो रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या बता रहा है। तो विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भारत में क्षेत्रफल स्थित है? मतलब क्या बताया जा रहा है इस क्वेश्चन में, what percent of total area of world present in India, यानी कि वर्ल्ड में इंडिया जो है वो कितना परसेंट एरिया कवर करता है। तो आप गेस कीजिए अपने आंसर्स, मैं वेट कर रही हूँ आपके आंसर्स का। तो देखिए स्टूडेंट, जिन भी स्टूडेंट्स ने ऑप्शन नंबर बी सेलेक्ट किया है वो बिल्कुल सही है कि इंडिया जो है वर्ल्ड में 2.42% जो है एरिया को कवर कर लेता है। मूव करते हैं स्टूडेंट्स हम हमारे सेकंड क्वेश्चन पर। तो सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, भारत में जनसंख्या की अवधि है, यानी कि हमसे पूछा जा रहा है the period of population in India is, मतलब हमारे भारत में हर साल जो जनसंख्या काउंट होती है कितने साल बाद होती है। ऐसा तो नहीं है ना स्टूडेंट्स कि हर साल पॉपुलेशन को काउंट करने बैठ जाएं हम लोग, हम इतने भी फ्री नहीं है कि हर साल हमारी पॉपुलेशन को काउंट करें। तो आपको ये बताना है कि इंडिया में कितने साल के बाद पॉपुलेशन काउंट होती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स प्रत्येक 10 वर्ष, यानी कि प्रत्येक एवरी ईयर, यानी कि एवरी 10 ईयर्स, यानी कि हर 10 साल के बाद क्या होता है, जनसंख्या जो है वो काउंट की जाती है, पॉपुलेशन काउंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सबकी स्क्रीन पे आ गया है स्टूडेंट्स, भारत की कुल जनसंख्या कितनी है, यानी कि जो भारत है यानी हमारा इंडिया है उसकी टोटल पॉपुलेशन कितनी है। तो इस क्वेश्चन के बारे में तो आपको सोचने की भी ज़रूरत नहीं है, हम बेसिकली ही ऐसे ही जनरली बात कर लेते होते हैं कि भारत की पॉपुलेशन कितनी है, टोटल लगभग 121 करोड़ है। तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, 121 करोड़। ठीक है स्टूडेंट्स, आई होप आपको क्वेश्चंस आ रहे होंगे। Move to our next question. Bharat की सबसे बड़ी जनजाति है, यानी कि हमें बताना है कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति यानी कि ट्राइब कौन सी है। तो वो कौन सी ट्राइब है स्टूडेंट्स, तो उस ट्राइब का नाम है गोंड। कौन सी ट्राइब है? गोंड। तो आपको ये सभी क्वेश्चंस को याद रखना है अच्छे से, ताकि आपके एग्जाम्स में ये आपको याद आ सके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जनसंख्या भारत में स्थित है? यानी कि हमसे ये पूछा जा रहा है कि टोटल जो पॉपुलेशन है हमारे किसकी, वर्ल्ड की, उसका कित कौन कितना परसेंट जो पॉपुलेशन है वो हमारे इंडिया में है। तो वो कितने परसेंट पॉपुलेशन है जो हमारे इंडिया में है वर्ल्ड की, तो वो है सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। क्या आंसर हो जाएगा? सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। मैं फिर से आपको क्वेश्चन का मतलब समझा देती हूँ जिसको ये क्वेश्चन समझ नहीं आया है। इसमें ये पूछा गया है कि विश्व की जैसे जो हमारी वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है ना टोटल, उसकी कितनी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो हमारे इंडिया में रहती है। ठीक है, तो कितनी परसेंट रहती है? Seventeen point five percent. English भी साथ में दी हुई है स्टूडेंट्स, ताकि आपको ना हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो ना इंग्लिश मीडियम, हम दोनों मीडियम्स को बैलेंस करके चलेंगे। Move to our next question students. क्या दिया गया है क्वेश्चन में, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? यानी कि हमसे पूछा गया है the total area of India is, तो कितना है स्टूडेंट्स, ये तो हमें ऐसे ही याद होना चाहिए। तो ये है three two eight seven two six three. इसे याद करने का हम बस कोई भी तरीका बना सकते हैं, ठीक है। वैसे तो हम हमारे चैनल पे मेमोरी ट्रिक्स भी लाते हैं कि कितने तरीक़ों से हम किन चीज़ों को याद कर सकते हैं, तो हर चीज़ को हम अपने चैनल के थ्रू आप तक पहुंचा रहे हैं, ठीक है। तो आपको ये जो है क्षेत्रफल जो भारत का एरिया है वो तो आपको लर्न रखना ही है। आप जस्ट एक नंबर की तरह इसे लर्न कर लें, three two eight seven two six three. Okay students, confuse मत होइएगा क्योंकि ऑप्शन जो है सिमिलर ही दीजिए दिए जाते हैं, वो आप इन ऑप्शंस में देख ही पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं स्टूडेंट्स। क्या है, भारत के दक्षिण दक्षिणतम छोर को क्या कहा जाता है? यानी कि साउदर्न मोस्ट पॉइंट बताना है हमें इंडिया का। तो साउदर्न मोस्ट पॉइंट अगर इंडिया का पूछ लें तो वो क्या होगा आंसर स्टूडेंट्स? उसका आंसर होगा इंदिरा पॉइंट। क्या आंसर होगा? इंदिरा पॉइंट, ठीक है। हाँ, हालांकि कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज भी हो रहे होंगे क्योंकि कुछ बुक्स में क्या बताया गया है, साउदर्न मोस्ट पॉइंट है जो इंडिया का, ठीक है, वो तो इंदिरा पॉइंट ही है स्टूडेंट्स। और कुछ बुक्स में हमें क्या दिया हुआ है, जो साउदर्न मोस्ट पॉइंट है इंडिया मेनलैंड का, उसे क्या बता देते हैं हम, कन्याकुमारी बता देते हैं। और बुक्स में यह भी लिखा गया है कि इंदिरा पॉइंट नष्ट हो चुका है सुनामी की वजह से, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही बात है, बट आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जहां आपसे पूछा जाए साउदर्न मोस्ट पॉइंट, दक्षिणतम छोर पूछा जाए आपको भारत का, तो वो इंदिरा पॉइंट ही बोला जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स आप सभी के सामने, the length of the total terrestrial extent of India is, यानी कि हमें बताना है कि भारत की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई है, टोटल क्या लंबाई है भारत की जो लेंथ है, ठीक है, लैंड एरिया की, तो वो टोटल है fifteen hundred, fifteen thousand two hundred kilometres. कितनी है students? Fifteen thousand two hundred kilometres, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। ये तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही है, हर एग्जाम्स में आ ही जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, भारत की कुल समुद्र तटीय रेखा या सीमा की लंबाई कितनी है? या फिर हमसे क्वेश्चन ये किया जाए, what is the length of the total coast line और border of the India is, यानी कि अगर कोस्ट लाइन पूछ ली जाए, कोस्ट लाइन क्या होती है कि मतलब अगर ये हमने इंडिया का मैप बना लिया है तो यहाँ समुंदर है यानी कि सी है, ठीक है, जो राज्य है यानी कि यहाँ हमारे स्टेट्स हैं, ठीक है, तो कोस्ट लाइन क्या होगी, जो जो ये स्टेट्स की बाउंड्री होगी, ठीक है, वो किसके साथ टच हो रही है, समुद्र के साथ टच हो रही है, तो इसे हम क्या बोल देंगे, हमारी कोस्ट लाइन को डिफाइन करेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा कि कितनी है कोस्ट लाइन, तो कोस्ट लाइन है seven five one six point five kilometres. कितनी है? Seven five one six point five kilometres. Clear हुआ? Move to our next question students, Bharat की मुख्य भूमि से लगे समुद्र तटीय रेखा सीमा की लंबाई कितनी है? यानी कि लेंथ पूछी है हमें सिर्फ कोस्ट लाइन की, ठीक है। पहले तो हमसे पूरा ही पूछ लिया था, अच्छे से डिफाइन किया गया था, अब सिर्फ हमें पूछना है कि तटीय रेखा की जो लंबाई है वो कितनी है, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स? जो भी स्टूडेंट्स सी सोच रहे हैं वो बिल्कुल सही सोच रहे हैं, इसका आंसर हो जाएगा six thousand and hundred kilometres. Next question है, भारत का मानक समय एटी टू एंड हाफ पूर्वी देशांतर रेखा किसके मध्य से होकर गुजरती है? तो ये क्या है कि यानी कि इंडिया का जो स्टैंडर्ड टाइम है वो कितना है, 82 डिग्री जो उसकी रेखा है यानी कि लाइन है वो कितनी है, 82 डिग्री एंड हाफ ईस्ट, ठीक है। ये हमारे हमें क्या दिया हुआ है, स्टैंडर्ड मेरिडियन है। अब ये जो इंडिया से किस पार्ट से कहाँ से होकर गुजरता है जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है, तो वो कहाँ से होकर गुजरता है आपको याद रखना है, मिर्ज़ापुर एक ही जो हमारा जो जगह है जहाँ से ये जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है ये मेन जो है उसके मध्य से होकर गुजरती है, ठीक है। ये जो पार्ट है मिर्ज़ापुर, इसके बिल्कुल या क्या जाती है, मिडल से क्रॉस होती है, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। ये क्वेश्चन लगभग पूछ ही लिया जाता है कि भारत में जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है वो कहाँ से बीच में से पास होता है। तो हमें याद रखना है कहाँ से होता है, मिर्ज़ापुर से होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, आज तो हमने क्या डिस्कस किए, only question and answers discuss किए। हो सकता है आपको कंफ्यूजन भी अराइज हुई होगी क्योंकि ये geography का टॉपिक है, तो आपकी कंफ्यूजन को बढ़ने नहीं दिया जाएगा। कल आपके लिए इन्हीं क्वेश्चंस पे एक डिटेल्ड वीडियो आ जाएगा जिसमें इंडिया को अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा कि इंडिया का नॉर्दर्न पॉइंट कौन सा होता है, साउदर्न पॉइंट कौन सा होता है, कौन सी लाइंस जो है इंडिया से पास आउट होती है। ठीक है, तो एक डिटेल्ड वीडियो कल आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, तो उसे भी देखना मत भूलिएगा। आज आप सिर्फ इसे रिवाइज़ कर लीजिए, कल पूरे डिटेल से आपके सारे कन्फ्यूज़न क्लियर हो जाएंगे। जो भी तटीय रेखा, कोस्ट लाइन से रिलेटेड हमें आज कन्फ्यूज़न हो रहे होंगे वो सब नेक्स्ट वीडियो में कवर हो जाएंगे। Okay students, thank you and have a nice day.